हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम M A history M H I zero two भारत में राजनीतिक संरचनाओं के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में हम यूनिट टू से शुरुआत करने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कौन कौन से चैप्टर यहाँ पर बनते हैं, किस तरह का टॉपिक यूनिट टू के अंदर में बनता है और एग्जाम में क्या पैटर्न होगा क्वेश्चन पूछे जाने का, किस किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, यहाँ पे हम इसके बारे में शॉर्ट में डिस्कस करने वाले हैं शॉर्ट वीडियो की मदद से। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। यूनिट टू के अंदर में हमें बात करना है प्रारंभिक मध्यकालीन भारत में राज्य के बारे में, कि मध्यकालीन टाइम पीरियड में किस प्रकार से राज्य का उदय हो रहा था। ठीक है, भारत में कौन कौन से राज्य का उदय हुआ एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर में, वहाँ पे हम ये डिस्कस करेंगे। तो नॉर्मली अगर आप बात करो इसके टाइम पीरियड की, तो यहाँ पर सातवीं से लेकर टोटल बारहवीं शताब्दी तक का टाइम पीरियड यहाँ पर आता है। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं पहल, पहला जो चैप्टर है यूनिट टू का फिफ्थ चैप्टर, उसके बारे में मैं डिस्कस करूँ तो यहाँ पे मध्यकालीन राजनीतिक पद्धतियों के बारे में बात कर रहा है जो सातवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के बीच की है। ठीक है, किस प्रकार से मध्यकालीन राजनीतिक पद्धति रही इस पीरियड के अंदर में सातवीं से बारहवीं के बीच में। ठीक है, उत्तर भारत के अंदर में, स्पेशली उत्तर भारत की बात कर रहा है। उत्तर भारत की जब हम बात करते हैं तो ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, मध्य प्रदेश के आसपास का पूरा, ये दिल्ली, मध्य प्रदेश, हरियाणा, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस कर रहा है। ठीक है, राजस्थान, ये सारा कुछ। अब देखो, जब आप उत्तर भारत की बात करते हो सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में मध्यकालीन राजनीतिक पद्धतियों का, तो इस टाइम पीरियड के अंदर में राजपूतों का उदय हुआ। ठीक है, राजपूतों का उदय हुआ, किस प्रकार से राजपूतों का उदय हुआ ये यहाँ पे दिखाना होता है। ठीक है, राजपूतों का शासनकाल व्यवस्था किस प्रकार का था ये बताना होता है। साथ साथ में यहाँ पे कई बार ये कहा गया कि राजपूत सब जितने भी हैं वो बाहर से आए हुए हैं, ठीक है, विदेशी हैं, तो किस पर पर्सपेक्टिव से बोला गया ये आप बता सकते हो। साथ साथ में राजपूतों के शासनकाल के बाद कई सारे छोटे छोटे राज्यों का भी उदय हुआ। ठीक है, वहाँ पे ये भी हम यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। एक क्वेश्चन हो जाता है क्लियर। दूसरा जो क्वेश्चन यहाँ पे बनता है इस चैप्टर के अंदर में, दूसरा क्वेश्चन बनता है भारत में सामंतवाद को लेकर, फ्यूडलिज्म को लेकर। अब देखो, फ्यूडलिज्म है क्या, सामंतवाद है क्या, तो यहाँ पे अलग अलग जो इतिहासकार हुए उनका अलग अलग मतभेद है आपस में लेकर सामंतवाद को लेकर। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि भारत में भी सामंतवाद का उदय हुआ, पर कुछ इतिहासकार इस बात को डिफेंड करते हैं कि भारत के अंदर में सामंतवाद का उदय नहीं हुआ। ठीक है, क्योंकि अलग अलग जगहों पे अलग अलग जगह उदय हुआ। अब सामंतवाद मतलब होता क्या है, तो सामंतवाद फ्यूडलिज्म वर्ड से बना है, जिसका मतलब होता है भूमि का टुकड़ा। ऐसा भूमि का टुकड़ा जिस पे पूरी तरह से अधिकार उस टुकड़े के मालिक का हो। ठीक है, सपोज करो आपने मुझे कोई भूमि का टुकड़ा दिया, मालिक तो मैं हूं, मेरे पास पूरा अधिकार है, ठीक है, और उस अधिकार के बदले में भारत के अंदर में क्या होता था कि शासन व्यवस्था के अंदर में सहयोग करना होता था। जैसे मान लो मैं अपने पास सैनिक रख रहा हूँ, मेरे पास कुछ स्पेशल राइट्स भी आ गए, ठीक है, भूमि मिलने के बाद, तो मैं उस सैनिक का यूज़ आपके लिए कर सकता हूँ, आपको अगर कहीं ज़रूरत पड़ रहा है तो दे सकता हूँ, कभी टैक्स की ज़रूरत पड़ रहा है तो मुझसे ले सकते हो, ठीक है, कभी अनाज की ज़रूरत पड़ रहा है तो मुझसे ले सकते हो। तो इस तरीके से वो सामंतवाद भारत के अंदर में चलता है। तो कुछ लोग इसके पक्ष में थे, कुछ लोग इसके विरोध में थे, तो यहाँ पर आप उसको सामंतवाद को बता सकते हो। यही फिफ्थ चैप्टर के अंदर में आना है।
अगर मैं सिक्स चैप्टर की बात करूं तो यहाँ पे आता है कि प्रारंभिक मध्यकालीन में राजनीतिक व्यवस्था, यहाँ पे जो टाइम पीरियड है आठवीं से आठवीं शताब्दी की बात कर रहा है, छठी से आठवीं शताब्दी की बात कर रहा है, ठीक है। और ये प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में देखो जितने भी ये क्वेश्चन बनेंगे ना दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन सेम रहेंगे, थोड़ा थोड़ा सा चेंज होगा। जैसे उत्तर भारत अगर कह रहा है तो उत्तर भारत के अंदर में राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये वाला ही क्षेत्र आ जाता है पूरा। तो यहाँ पर कोई दूसरा जाति या वंश आया ही नहीं, यहाँ पे राजपूतों का ही शासनकाल था, इसके कारण से मैंने यहाँ पे राजपूतों के बारे में ही बताया। पर जैसे ही हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत की, प्रायद्वीपीय भारत क्या है, जो नीचे वाला क्षेत्र था जो तीनों ओर समुद्र से घिरा हुआ था उसे हम प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं। तमिलनाडु, ये सब जितने भी है ना, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका, ठीक है, ये सारे क्या तो प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में आते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि छठी से आठवीं शताब्दी के बीच में प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में राजनीतिक पद्धति किस प्रकार की थी। तो यहाँ पे नॉर्मली देखने के लिए क्या मिलता है, भू जो क्षेत्र थे उनका विस्तार होता है, ठीक है, जो सीमा का विस्तार बहुत ज़्यादा तेजी से होता है, भू क्षेत्र का विस्तार होना शुरू हो जाता है। और पल्लवों की प्रशासनिक व्यवस्थाओं को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि पल्लवों की प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था, ठीक है, पल्लव वंश का उदय किस प्रकार से हुआ और उनकी प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार से चलती हुई, ठीक है, पदों का किस प्रकार से बंटवारा किया जाता था, यहाँ पे आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। तो फिफ्थ चैप्टर, सिक्स चैप्टर हमारा इस तरह से खत्म हो जाता है। सेवन्थ चैप्टर की मैं बात करूँ, हमारा थर्ड चैप्टर यूनिट का, तो यहाँ पे आ जाता है कि आठवीं से बारहवीं शताब्दी के अंदर में, अब देखो ऊपर वाले में हम बात कर रहे थे छठी से आठवीं शताब्दी प्रायद्वीपीय भारत का, अब यहाँ पे टाइम पीरियड चेंज हो गया, टाइम पीरियड में आ गया आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में, ठीक है। तो आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में प्रायद्वीपीय भारत, जगह वही है, टाइम पीरियड बस चेंज हुआ है। मध्यकालीन राजनीतिक पद्धतियां बताइए। अब देखो इसके बारे में हम डिस्कस करें तो यहाँ पे कुछ खास क्वेश्चन नहीं बनता, यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन बनता है, भारत में राजनीतिक संरचनाएं, इस टाइम पीरियड में राजनीतिक संरचनाएं किस प्रकार की थी। तो राजनीतिक संरचनाओं की बात करोगे तो राजनीतिक संरचनाओं के अंदर में नए नए शासकों का उदय हुआ, नए नए वंशों का उदय हुआ, साथ साथ में काफ़ी सुदृढ़ बनी, ठीक है, कि जो उनकी प्रशासनिक व्यवस्था थी काफ़ी मजबूत बनी, ठीक है। और मजबूत बनने का कारण क्या था कि अलग अलग पदों की अलग अलग जिम्मेदारियां होती थी, ठीक है, हर पोस्ट के लिए एक अलग व्यक्ति को नियुक्त किया जाता था, ठीक है, सेना के रखरखाव के लिए अलग प्रणाली थी, ठीक है, राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था के लिए अलग तरीके का पूरा तैयार किया गया था, प्रणाली खाका तैयार किया गया था, जिसके कारण से वो बहुत सुचारू रूप से चलता था। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है भारत में राजनीतिक संरचनाओं को लेकर बनता है कि किस प्रकार की राजनीतिक संरचना थी आठवीं से बारहवीं शताब्दी में प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूरा यूनिट जो सेकंड था इस प्रकार से आप खत्म कर सकते हो, समझ सकते हो। और साथ साथ में दोस्तों एक रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी स्टूडेंट से बार बार, क्योंकि मैं बोलूँगा नहीं, ठीक है, तो आप अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए, और एक भी यूनिट अगर आप छोड़ते हो तो आपको अगला यूनिट समझ में नहीं आएगा। नोट क्या करना है, सपोज करो आपके इस बुक के अंदर में एक क्वेश्चन बना किसी भी वंश से रिलेटेड, ठीक है, कोई भी वंश में ले लो, मौर्य वंश ले लो, चोर चाल चालुक्य पांडु, कोई भी ले लो, वंश ले लो। अगर किसी भी वंश से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता है तो सबसे पहले आपको उसकी किस प्रकार से स्थापना हुई है वो बताओगे, ठीक है, आधार क्या रहा है वो बताओगे। उसके बाद में प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की वो बताओगे, आर्थिक व्यवस्था किस प्रकार की वो बताओगे, सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की वो बताओगे, सांस्कृतिक व्यवस्था किस प्रकार की ये बता दोगे। इतना बताते ही आपका अच्छा खासा नंबर मिल जाएगा। और जितने भी पॉइंट्स मैंने बोला है ना, आप हर पेज पे ना पॉइंट आउट कर लीजिए। और जब भी आप किसी वंश के बारे में पढ़ रहे हो तो आप सबसे पहले मैच कर लीजिए कि ये वाला पॉइंट आया या नहीं आया। नहीं आया तो आप ढूंढिए कहीं और जाके देखिए, ठीक है। अगर ये पॉइंट्स आ जाते हैं आपको, आपको याद रहते हैं, थोड़ा सा समझ में आता है, तो आप अच्छे से लिख सकते हो, नंबर अच्छा मिल जाता है। एक चीज़ और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप M A history M H I zero two का प्रिपरेशन कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो, एग्जाम के लिए अच्छे से करना चाहते हो, तो दो वीडियो अवेलेबल है हमारे The e nub के ऑफिशियल वेबसाइट पर और यूट्यूब पे, सॉरी। एक तो आपका लास्ट फाइव ईयर का क्वेश्चन पेपर है सॉल्व, और दूसरा हैगा ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का। तो आप दोनों वीडियो को देखने पे भी आपका जो सिलेबस है ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा। यूनिट सेकंड के अंदर में मैं इतना ही पढ़ना था friends. Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो रिस्पॉन्स कीजिएगा, जिससे मैं आगे की वीडियो भी आपके लिए बना सकूँ। Thank you friends, bye bye, take care, all the best.